Hello everyone, this is Priyu from Priyu Education. तो आज का हमारा टॉपिक है some important questions related to temples. हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था some famous temples in India और आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे some important questions related to temples. Temple से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आज हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो गाइज, अगर आपने वो some famous temples in India वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दूंगी, आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हो। सो गाइस, ये इससे और उससे भी क्वेश्चन बनते हैं बहुत ज़्यादा some famous temples in India, और इससे भी बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस government exams में आते हैं। तो चलिए गाइस डिस्कस करते हैं। Don't forget to see this video till end. So guys, let's get started.
So number one है the temples of Khajuraho are a magnificent example of the temple. तो इसका आंसर है Nagara style. So number two है which of the following is a famous example of a temple built in complete style. तो इसका आंसर है कैलासा टेम्पल एट इलोरा। तो एक फेमस एग्जाम्पल टेम्पल का जो एक कंप्लीट स्टाइल में बना हुआ है, तो उसका नाम है Kailasa temple at Ellora. Number three है which Chola ruler built the Brihadeeswara temple at Tanjore. तो इसका आंसर है राजा राजा वन। तो किस चोल रूलर ने तंजोर में बृहदीश्वरा मंदिर का निर्माण करवाया था? तो इसका आंसर है Raja Raja one. So next number four है Mukteshwara temple is a tenth century Hindu temple dedicated to Shiva located in. तो इसका आंसर है उड़ीसा। सो नेक्स्ट नंबर फाइव है who among the following Chola rulers built Nikumbhasudini goddess temple in Thanjavur. तो इसका आंसर है विजयालय। सो किस चोल रूलर्स ने तंजावुर में निशुम्भासुदिनी देवी मंदिर का निर्माण करवाया था? तो इसका आंसर है Vijayalaya. So next number six है which of the following festivals is associated with the Kamakhya temple of Guwahati. तो इसका आंसर है अम्बुबाची फेस्टिवल। तो कौन सा त्योहार गुवाहाटी की कामाख्या मंदिर से जुड़ा है? तो वो त्योहार का नाम है अम्बुबाची फेस्टिवल। तो मैं भी गुवाहाटी से ही हूँ, तो इस फेस्टिवल में मैं भी जाती हूँ, बड़ा ही मज़ा आता है।
सो नेक्स्ट नंबर सेवन है which famous Rashtrakuta king build the rock cut temple of Kailash at Ellora. So इसका आंसर है Rashtrakuta king Krishna one. So किस प्रसिद्ध राष्ट्रकूटा राजा ने एलोरा में कैलाश के चट्टान को काट कर मंदिर बनवाया था? तो इसका आंसर है Rashtrakuta king Krishna one. So next number eight है the popular style of temple architecture in northern India is called. तो आंसर है नागारा। सो उत्तरी भारत में मंदिर वास्तुकला की लोकप्रिय शैली को क्या कहा जाता था? तो उसको कहा जाता था नागारा। सो नेक्स्ट नंबर नाइन है the Mahabodhi temple is an ancient Buddhist temple. It is situated in which state of India? तो इसका आंसर है बिहार। तो महाबोधि मंदिर एक प्राचीन बौद्ध मंदिर है, ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर है बिहार। सो नेक्स्ट नंबर टेन है in which state of India are Buddhist cave temples Barabar caves located? तो इसका आंसर है बिहार। तो भारत के किस राज्य में बौद्ध गुफा मंदिर बराबर गुफाएं स्थित है? तो इसका आंसर है बिहार। सो नंबर नेक्स्ट इलेवन है Nagara temples typically have a style of architecture. तो आंसर है नॉर्थ इंडियन। तो नागारा मंदिरों में आमतौर पर वास्तुकला की कौन सी शैली होती है? तो इसका आंसर है नॉर्थ इंडियन। कौन सी शैली होती है? North Indian. So next number twelve है under the rule of which king was the sun temple at Konark built? तो इसका आंसर है नारासिम्हा देवा वन। तो कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राजा के शासन काल में बनवाया गया था? तो आंसर है Narasimha Deva one. So next number thirteen है how many monasteries and temples are there in Ellora caves? तो इसका आंसर है थर्टी फोर। सो एलोरा की गुफाओं में कितने मठ और मंदिर थे? कितने मठ और मंदिर थे? Thirty four. So next number fourteen है in whose reign were the Khajuraho temple built? तो इसका आंसर है चंडेल। सो कौन से राज्य काल में खजुराहो मंदिर बनवाया गया था? तो इसका आंसर है चंडेल। तो नेक्स्ट नंबर फिफ्टीन है in which of the following states is Bishnupur famous for terracotta temples located? तो इसका आंसर है वेस्ट बंगाल। तो टेराकोटा मंदिरों के लिए प्रसिद्ध विष्णुपुर में से किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर है West Bengal. Thank you so much for watching my video guys till end. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमने इस वीडियो में डिस्कस किया था सम Temples related questions.
और हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था most famous temples in India, तो मैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दूंगी, तो आप एक बार उसको भी जाकर देख लीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो so don't forget to subscribe my channel and don't forget to share with your friends. अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। सो गाइस, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.